Hello everyone, welcome to Gtech poly. दोस्तों, आज हम एक ब्रेकिंग न्यूज़ की बात करने वाले हैं जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से है। SSC, Railway और बैंकों में भर्ती के लिए अब सेट का एग्ज़ाम आवश्यक है। तो दोस्तों, क्या होता है ये सेट का एग्ज़ाम और इसे कौन कंडक्ट कराएगा, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, पहले आप जब भी कोई कंपटीशन एग्ज़ाम का फॉर्म भरते थे, जैसे SSC, Railway या फिर बैंक का, तो SSC अपना एग्ज़ाम अलग कराता है, Railway अपना एग्ज़ाम अलग कराता है और बैंक अपना एग्ज़ाम अलग कराता है। बट अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नई एजेंसी बनाई है जो कि SSC, Railway और बैंक के लिए एक कॉमन टेस्ट कराएगी, जिसे हम सेट कहते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सेट के बारे में, तो देखिए ध्यान से। दोस्तों, केंद्र सरकार की बी और सी स्तर की सभी प्रकार की नौकरियों के लिए सेट आवश्यक है। सेट की फुल फॉर्म होती है Common eligibility test, यानी साझा पात्रता परीक्षा। तो ग्रुप बी एंड सी के लिए नॉन टेक्निकल स्टाफ के लिए, यानी कि जो पहले SSC, बैंक और Railway के प्री एग्जाम्स हुआ करते थे जिसमें कि नॉन टेक्निकल सिलेबस पूछा जाता था, अब उसके स्थान पर यानी SSC का अलग सिलेबस होता था, बैंक का अलग सिलेबस होता था और Railway का अलग सिलेबस होता था। अब उन सब की जगह पर एक कॉमन सिलेबस बनाया जाएगा जिसके लिए सेट का एग्जाम कराया जाएगा। तो ये नॉन टेक्निकल स्टाफ के लिए है सेट का एग्जाम, जो कि सेंट्रल लेवल की जितनी भी ग्रुप बी और सी की जॉब होती है उनके लिए। लगभग तीन करोड़ लोग इस टेस्ट में बैठेंगे। प्रारंभिक परीक्षाओं के स्थान पर होगा सेट का एग्जाम, यानी कि प्री एग्जाम के स्थान पर होगा सेट का एग्जाम। आ, क्या सभी एजेंसियां बरकरार रहेंगी जो SSC, RRB और IBPSC थी, ये हट जाएंगी या फिर रहेंगी? तो दोस्तों, SSC, RRB और आई IBPSC ये भी बरकरार रहेंगी, ये एजेंसियां ख़त्म नहीं होंगी, बस केवल प्री एग्जाम की जगह पर सेट का एग्जाम कराया जाएगा। ठीक है, तो सेट में कौन-कौन शामिल है अभी? तो SSC, RRB और IBPSC ये सेट में शामिल है। आगे सभी भर्ती एजेंसियां भी इससे जुड़ जाएंगी। दोस्तों, ये त्रिस्तरीय टेस्ट है, इसमें स्नातक स्तरीय, प्लस टू स्तरीय और दसवीं स्तरीय, यानी कि जो ग्रेजुएशन लेवल के जितनी भी वैकेंसी जाती हैं उनके लिए सेट का एग्ज़ाम अलग होगा, बारहवीं के लिए अलग होगा और दसवीं के लिए अलग होगा। लेकिन दोस्तों, आप चाहे किसी भी विभाग से फॉर्म भरें, SSC से भरें या Railway से भरें या बैंकिंग से भरें, सभी ग्रेजुएशन वालों का एक जैसा पेपर होगा, सभी बारहवीं वालों का एक जैसा पेपर होगा और सभी दसवीं वालों का एक जैसा पेपर होगा। चाहे किसी ने SSC से भरा है, किसी ने Railway से भरा है या किसी ने बैंकिंग से भरा है, सबका कॉमन टेस्ट होगा। इसीलिए इसका नाम सेट रखा गया है, Common eligibility test, यानी सबका टेस्ट कॉमन होगा, मगर इसको तीन लेवल में बांट दिया गया है, ग्रेजुएशन लेवल के लिए अलग, बारहवीं लेवल के लिए अलग और दसवीं लेवल के लिए अलग। अब देखिए क्या सेट से सीधी नौकरी मिल जाएगी? तो नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। देखिए, अगर किसी भी जॉब के लिए केवल एक ही एग्ज़ाम की रिक्वायरमेंट होगी तो उसमें आप केवल सेट का एग्ज़ाम देकर के भी जॉब पा सकते हैं। ये सही बात है। यानी कि आपने सेट क्वालिफाई कर लिया, उसके बाद आप फिजिकल और मेडिकल क्लियर करके आप डायरेक्ट नौकरी पा सकते हैं। लेकिन जहां पर टेक्निकल या उच्च स्तरीय परीक्षा की ज़रूरत होगी, वहां पर उसके आधार पर ही आपको नौकरी दी जाएगी। बस सेट का जो पेपर है वो प्री एग्जाम की जगह पर हो जाएगा। जहां पहले आपको प्री देना पड़ता था, अब वो प्री नहीं देना पड़ेगा, आप सीधे ही सेट का एग्जाम देकर डायरेक्ट मेंस में बैठ सकते हैं। अब आपके लिए यहाँ पर गुड न्यूज़ क्यों है सेट? गुड न्यूज़ दोस्तों इसलिए है क्योंकि जो सेट का एग्जाम है वो हर छः महीने बाद कराया जाएगा। पहले आप किसी भी जॉब के लिए जब प्री देते थे तो साल में एक बार प्री होता है, प्री क्वालिफाई करने के बाद ही आप मेंस में बैठ पाते थे। बट यहाँ पर क्या है, हर छः महीने बाद आप सेट का एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप पहली बार में छः महीने में क्वालिफाई नहीं कर पाए तो अगले छः महीने में तैयारी करके आप सेट का एग्जाम क्वालिफाई करके डायरेक्ट मेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो सेट का जो स्कोर है वो कब तक मान्य रहेगा दोस्तों? आपने एक बार सेट क्लियर कर लिया तो वो तीन साल तक के लिए मान्य रहेगा। ठीक है, और प्रत्येक छः माह में सुधारने की सुविधा है, मतलब हर छः महीने बाद सेट का एग्जाम कराया जाता है। इसीलिए ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है दोस्तों कि सेट का जो पेपर है वो हर छः महीने बाद होगा, जबकि प्री जो होता था किसी भी एग्जाम के लिए वो हर एक साल बाद होता है। ठीक है, अब इसका पाठ्यक्रम क्या होगा दोस्तों? तो पाठ्यक्रम अभी क्लियर नहीं हुआ है, इसके लिए एनआरए तय करेगा। एनआरए मतलब नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। तो दोस्तों आपका सेट का एग्जाम एनआरए कंडक्ट कराएगा। अब देखिए दोस्तों, टेस्ट कहाँ और कैसे होगा? तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि जो सेट का एग्ज़ाम होगा दोस्तों वो आपके अपने ही ज़िले में आप दे सकते हैं। यानी कि एनआरए देश के प्रत्येक ज़िले में कार्यालय स्थापित करेगा। देश में लगभग एक हज़ार परीक्षा केंद्र होंगे। अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र के लिए अपनी इच्छा बताएगा। यानी कि अगर आप अपने ही ज़िले में रह करके तैयारी करते हैं तो आप अपने ज़िले में एग्ज़ाम दे सकते हैं, या फिर आप किसी अन्य ज़िले में तैयारी करते हैं तो आप वहाँ पर भी एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो आप अपनी इच्छा से अपना सेंटर चुन सकते हैं। टेस्ट के लिए आवेदन फीस ऑनलाइन जमा होगी। टेस्ट देश की बारह भाषाओं में होगा, तो हिंदी में तो फिर दोस्तों होगा ही होगा। तो ये था दोस्तों सेट के बारे में। I hope so दोस्तों अब आपको समझ आ गया होगा कि सेट क्या है। तो सेट होता है Common eligibility test, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए कॉमन टेस्ट होगा, जो कि प्री एग्जाम के स्थान पर कराया जाएगा। ऐसा नहीं है दोस्तों कि टेक्निकल एग्जाम जो होता था वो हट जाएगा आपका, ऐसा नहीं होगा। जो नॉन टेक्निकल एग्जाम होता था उसकी जगह पर, जो प्री होता था उसकी जगह पर ही सेट का एग्जाम कराया जाएगा। और सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि Railway हो या SSC हो या बैंकिंग हो, सबके लिए एक जैसा सिलेबस होगा। और लेकिन आप ये ध्यान रखेंगे कि ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए अलग पेपर होगा, ट्वेल्थ वालों के लिए अलग होगा और टेंथ वालों के लिए अलग होगा। तो I hope so आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हैं और ऐसी ही पल पल की अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें और वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें। Thank you so much.